Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, Reasoning के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं आज के वीडियो में, जो कि ग्रुप - डी में आपके लिए बहुत मदद करेंगे। और मैं आपको एक बात अच्छे से बता दूं, एक दिन में तीन वीडियो मिलेंगे आपको। पहला वीडियो सुबह के ग्यारह बजे, दूसरा वीडियो दोपहर के तीन बजे, ठीक है, और तीसरा वीडियो रात को आठ बजे, ठीक है। पहले की तरह ये तीनों वीडियो आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें मैथ्स गणित, ठीक है, मैथ्स गणित रहेगा, Reasoning भी रहेगा और आपका जीके जीएस भी रहेगा, ठीक है। तीनों वीडियो मिलेंगे आपको रेगुलर, तो वॉच रेगुलर कीजिए ताकि आपकी एग्जाम की तैयारी अच्छे से हो पाए। तीनों वीडियोस देखेंगे आप, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, दी गई श्रृंखला में अगली संख्या क्या होगी। एक सीरीज दे रखी है आपको, अड़तालीस चौबीस, अड़तालीस से पहले कम हो गया चौबीस, फिर बढ़ गया छियानवे, फिर अड़तालीस हो गया मतलब कम हो गया, और फिर बढ़ रहा है एक सौ बानवे, फिर क्वेश्चन मार्क है और बाद में दे रखा है तीन सौ चौरासी। अब यहां पर ध्यान से देखिएगा, कभी भी अगर आपको ऐसी सीरीज मिले जिसमें कभी बढ़े कभी घटे कभी बढ़े इस तरीके से, तो आप वहां पर क्या करेंगे, लगातार तो आप बना नहीं सकते क्योंकि कभी बढ़ रहा है कभी घट रहा है। वहां पर आप करेंगे एक संख्या को छोड़ करके रिलेशन बनाएंगे, एक संख्या छोड़ करके। जैसे कि मैं अड़तालीस के बाद में एक संख्या को छोड़ दूंगा, अड़तालीस के बाद में मैंने चौबीस छोड़ दिया, छियानवे से रिलेशन बनाया, तो अड़तालीस से छियानवे अगर मैं बनाऊंगा तो अड़तालीस से छियानवे कैसे बनेगा, अगर आप अड़तालीस का मल्टीप्लाई टू कर दें तो छियानवे होता है, ठीक है। अब छियानवे से फिर एक संख्या को छोड़ करके आगे चलेंगे आप, अड़तालीस को छोड़ दिए एक संख्या को, तो छियानवे से एक सौ बानवे हो रहा है, तो छियानवे से एक सौ बानवे कैसे होगा, अगर आप छियानवे का मल्टीप्लाई टू करेंगे तो एक सौ बानवे हो जाएगा। अब आगे भी चलिए, एक संख्या छोड़ करके, तो मैंने ये क्वेश्चन मार्क वाली संख्या छोड़ दी, एक सौ बानवे से तीन सौ चौरासी हो रहा है, तो यहां पर भी क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई टू हो रहा है। भाई यहां भी मल्टीप्लाई टू हुआ, यहां भी मल्टीप्लाई टू हुआ और यहां पर भी मल्टीप्लाई टू हो गया, ठीक है। अब यहां पर जो बची हुई संख्या है उनका रिलेशन बनाएंगे, तो बची हुई संख्या कौन सी है, चौबीस, और चौबीस का रिलेशन कितने से बनेगा, अड़तालीस से। भाई छियानवे को छोड़ के बनाएंगे एक संख्या को, तो चौबीस का रिलेशन अड़तालीस से बनेगा। तो ये कैसे बन रहा है दोस्तों, चौबीस से अड़तालीस का मतलब क्या है कि चौबीस का मल्टीप्लाई अगर आप दो से करें तो अड़तालीस मिलेगा, क्लियर है। चौबीस का मल्टीप्लाई दो से करने पर अड़तालीस, और यहाँ पर भी क्या करेंगे, अड़तालीस बन गया। अब एक संख्या को छोड़ करके यहाँ पर चलेंगे, तो यहाँ मल्टीप्लाई दो हुआ, तो यहाँ पर भी मैं क्या करूँगा, मल्टीप्लाई दो, और अड़तालीस का मल्टीप्लाई दो से करेंगे तो कितना होता है भाई, छियानवे होता है। तो क्वेश्चन मार्क वाली संख्या कौन सी संख्या आएगी, छियानवे आ जाएगा, और छियानवे दे रखा है सी ऑप्शन में। उम्मीद करूंगा प्रश्न सभी को अच्छे से समझ में आ गया, किसी को भी प्रश्न में कोई समस्या नहीं होगी, ठीक है दोस्तों। अब देखेंगे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से चिन्हों को आपस में बदल दिया जाए जिससे समीकरण सही हो जाए। एक समीकरण आपको दे रखा है, अब यहाँ पर हम इन किन चिन्हों को बदलेंगे, इस समीकरण में जो चिन्ह दे रखे हैं किन चिन्हों को बदलें कि समीकरण जो है हमारा वो सही हो जाए। सही का मतलब है कि ये जो हमारा सत्रह के बराबर आ रहा है, सत्रह के बराबर आ जाना चाहिए। तो हमेशा याद रखना, आपके पास जब चार ऑप्शन हैं, चार ऑप्शन जब आपके पास हैं तो हमेशा याद रखना, एक ट्रिक बता रहा हूं कि हमेशा सबसे पहले अगर आप एक एक करके चार ऑप्शन को चेक करेंगे तो इसमें तो बहुत समय लग जाएगा, इसीलिए सबसे पहले आपको वो ऑप्शन देखना है जिसमें डिवाइड दे रखा हो। तो दो ऑप्शन है डिवाइड वाले, एक तो पहले में डिवाइड है और एक तीसरे में डिवाइड है, ठीक है। डिवाइड वाले ऑप्शन को देखिए सबसे पहले। अब डिवाइड वाले ऑप्शन आपके पास दो है, तो दो में से सबसे पहले हम किसको लें, जिसमें डिवाइड सबसे पहले दे रखा है उसमें। यहां डिवाइड बाद में है, यहां पहले डिवाइड है, तो सबसे पहले आप उस ऑप्शन को लीजिए जिसमें डिवाइड पहले है, इसको लूंगा मैं। तो डिवाइड और गुना को सबसे पहले चेंज करूंगा। तो सीरीज मेरे पास यहां पर है, ठीक है। अब देखिए फाइव है मेरे पास, फाइव है, क्लियर। फाइव के बाद प्लस है, प्लस के बाद मैं क्या करूंगा, सिक्स लूंगा। अब मेरे पास डिवाइड आ गया, डिवाइड आ गया। जब डिवाइड आ गया मेरे पास तो मैं क्या करूंगा, डिवाइड के जगह पे गुना ले लूंगा, इन चिन्हों को बदलूंगा, डिवाइड के जगह पे गुना, भाई गुना ले लूंगा, कितना है तीन, माइनस का फिर बारह है। अब यहां पर गुना आ गया, जब गुना आ गया तो फिर डिवाइड ले लूंगा, ठीक है, डिवाइड ले लूंगा और बराबर कितने के आना चाहिए भाई, सत्रह के। मैंने क्या बताया आपको, जिस ऑप्शन में सबसे पहले डिवाइड हो उसे लीजिए, ठीक है। अगर हमारे पास एक ही ऑप्शन है डिवाइड वाला और उसमें बाद में डिवाइड है तो पहले उसको सॉल्व कीजिए डिवाइड वाले को, ठीक है। अब यहां पर डिवाइड की जगह गुना ले लिया हमने, गुना की जगह डिवाइड ले लिया। अब इसको हम सॉल्व करेंगे। ये मेरे पास पांच है प्लस छः का मल पे तीन से कर दूं कितना हो जाएगा ये अठारह, माइनस दो से डिवाइड कर दूं बारह में कितनी बार जाएगा, छह बार जाएगा, बराबर सत्रह। पांच और अठारह कितना हो जाएगा भाई, ये तेईस हो जाएगा और माइनस कितना है छः है, बराबर कितने के आना चाहिए सत्रह के। तेईस में से छः जाएगा कितना बचेगा, सत्रह बचेगा, तो सत्रह के बराबर आया कि नहीं आया भाई, सत्रह के बराबर आया कि नहीं आया, बिल्कुल आ गया। तो पहला ऑप्शन सही हुआ कि नहीं हुआ। तो मैंने आपको जो तरीका बताया है कि ऐसा प्रश्न कभी भी दिया जाए तो सबसे पहले वो ऑप्शन चूज कीजिए जिसमें डिवाइड हो, और दो ऑप्शन जब डिवाइड वाले मिल गए, दो मिले चाहे तीन मिले, सबसे पहले वो ऑप्शन लीजिए जिसमें सबसे पहले डिवाइड दे रखा है। बात आगे क्लियर। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक भाषा में 123 बराबर है गर्म फील्ड फिल्टर्ड और कॉफी के, 356 बराबर है बहुत गर्म दिन और पाँच सौ नवासी बराबर है दिन और रात है, तो बताएं कि बहुत के लिए कौन सा अंक है। सबसे पहले इनको नोट कर लो। 123, 1, 2 और 3, ये कितने के बराबर है भाई, ये आपका गर्म, गर्म के बाद फिल्टर्ड, ठीक है, फिल्टर्ड, और उसके बाद में कॉफ़ी। भाई यहाँ पर हमारे वन टू थ्री तीन अल्फ़ाबेट नंबर है, तीन हो, तीनों का कोई ना कोई कोड होगा यहाँ पर। दूसरा दे रखा हमारे तीन सौ छप्पन, थ्री फाइव सिक्स ये दे रखा है, ठीक है। ये कितने के बराबर है? सबसे पहले तो बहुत, उसके बाद में गर्म, और उसके बाद में दिन, ठीक है। और आगे क्या दे रखा? Five eight nine, five eight nine ये कितने के बराबर है? दिन और रात के, ठीक है। अब यहां पर बनाना है, आपसे पूछ रहा है कि बहुत के लिए कौन सा अंक है, इस बहुत के लिए कौन सा अंक है। आपको मैं बताऊं, सबसे पहले कॉमन निकालिए। जैसे गर्म यहां पर भी है और गर्म यहां पर भी है, यहां पर भी गर्म और यहां पर भी गर्म, तो यहां पर भी आपका वही अक्षर होना चाहिए, वही यहां पर होना चाहिए। तो आपने देखा कि गर्म यहां पर भी है और गर्म यहां पर भी है, तो यहां पर भी जो कोड होगा वही यहां पर भी होगा। तो देखिए यहां पर तीन है कॉमन और यहां पर तीन कॉमन है, यहां पर भी गर्म है, यहां पर भी गर्म है, यहां पर भी तीन है, यहां पर भी तीन है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि तीन का जो कोड है वो गर्म हो गया, ठीक है, तीन का कोड गर्म हो गया। और यहां पर भी क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन का कोड आपका गर्म हो जाएगा, ठीक है, तीन का कोड गर्म। ऐसे ही चूज करेंगे आगे भी, यहां पर दिन है और यहां पर भी दिन, तो यहां पर भी कॉमन दिन है, यहां पर भी दिन, तो यहां पर भी कोई ना कोई कॉमन होगा, ठीक है, यहां पर भी कोई ना कोई कॉमन होगा, क्योंकि यहां पर भी दिन है और आपका यहां पर भी दिन है, तो दिन के लिए कुछ ना कुछ तो कॉमन होगा। तो देखिए यहां पर भी पांच है, यहां पर भी पांच है, इसका मतलब पांच का कोड दिन हो गया, पांच का कोड क्या हो गया दोस्तों, दिन हो गया, ठीक है। अब तो बता सकते हैं आप, आपसे पूछ रहा है क्या बहुत के लिए कौन सा अंक है। भाई देखिए जो तीन है वो आपका गर्म के लिए है, जो पांच है वो आपका दिन के लिए, तो छः बचा, तो छः किसके लिए होगा, बहुत के लिए होगा कि नहीं होगा भाई। तीन पाँच छः, जो आप तीन आपका गर्म के लिए हो गया, पाँच आपका दिन के लिए हो गया, तो छः बहुत के लिए होगा कि नहीं होगा। तो बहुत के लिए कौन सा अंक है भाई, छः है। छः कहाँ दे रखा है, डी ऑप्शन में। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो गया। उम्मीद करूंगा कि सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बी पी का पति है। बहुत ही बढ़िया प्रश्न है दोस्तों ये आपका, और ये है दोस्तों आपका कौन से चैप्टर से प्रश्न है आपका, आपको अच्छे से मालूम है कि ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्तों। अब यहां पर देखिए कह रहा है जो बी है वो पी का पति है, ये जो हमारा बी है ये पी का पति है, ठीक है, इस पी का पति है बी। अब ये मेल हो गया तो इसलिए प्लस से डिनोट करते हैं, और ये फीमेल है तो इसे माइनस से। आगे कह रहा है क्यू ई का अकेला पोता है, डी की पत्नी और पी की सास है। ये जो ई है ये पी की पत्नी, पी की सास है भाई, ये जो ई है वो डी की पत्नी है, जो ई, जो ई है हमारे पास वो डी की पत्नी है और पी की सास है, पी की सास है, पी की सास है, पी की सास है कौन, ई।
और डी की पत्नी है, जो ई है हमारे पास, ये डी की पत्नी है, डी की पत्नी है, ठीक है, डी की पत्नी है, डी की पत्नी है और पी की सास है, तो ये हमारे पास फीमेल है तो ये नेगेटिव से, ये मैन है तो इसे प्लस से डिनोट करते हैं। अब जो क्यू है वो ई का अकेला पोता है, ई का पोता है भाई, ई का पोता कब हो जाएगा, ई भाई पी की ये सास है हमारे पास, हमें दे रखा है कि पी की सास ई है, तो ई की ये बहू हो जाएगी, बहू का मतलब है बेटे की बहू, और बेटे का कोई पुत्र होगा, बेटे का पुत्र होगा क्यू, तभी तो भाई बेटे का पुत्र होगा तभी तो ई का पोता लगेगा इसका, जो क्यू है वो ई का पोता लगेगा, कब लगेगा, जब बहू का बेटा होगा। अब समझिए मेरी बात को, बी की पत्नी है ये पी, भाई पी का पति है ये, तो बी की पत्नी ये हो गई। अब इसकी पत्नी ये है और इसकी सास ये है, तो देखिए इसकी ये माँ हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी, भाई इसकी ये माँ हो जाएगी। क्लियर है भाई, पत्नी की माँ किस कौन लगेगी, पत्नी की माँ कौन लगेगी, इसकी माँ ही तो लगेगी, पत्नी की सास कौन लगेगी, इसकी माँ। अब देखिए ये इसका बेटा है तो ये इसका भी तो बेटा होगा, और बेटे का बेटा कौन लगेगा, पोता ही तो लगेगा। अब आपसे कह रहा है कि बी का डी से क्या रिश्ता है, बी का डी से रिश्ता, इस बी का इस डी से रिश्ता पूछ रहा भाई, बी का डी से रिश्ता। तो देखिए ये इसकी पत्नी है और ये पत्नी का बेटा है, तो भैया कौन लगेगा, पत्नी का बेटा, बेटा ही लगेगा, लगेगा कि नहीं बेटा। तो डी ऑप्शन आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर है। उम्मीद करूंगा कि सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया होगा, कोई परेशानी किसी को बिल्कुल नहीं होगी। अब देखेंगे दोस्तों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है निम्नांकित आकृति में कितने त्रिभुज हैं। भाई यहां पर एक आकृति आपको दे रखी है, इस आकृति में कितने त्रिभुज हैं ये आपको बताना है। तो सबसे पहले हम क्या करें, जो छोटे छोटे त्रिभुज हैं उन्हें काउंट कर लेते हैं। छोटे छोटे त्रिभुज जैसे कि एक, ये वाला हो गया एक, दो, ये वाला हो गया दो, तीन, ये वाला तीन, चार, ये वाला चार, पाँच, ये वाला पाँच और छः। छोटे छोटे त्रिभुज हमने इसमें गिन लिए, छः हो गए, ठीक है, छः हो गए। अब छह त्रिभुज इसमें हो गए। अब आगे और कितने त्रिभुज बन रहे हैं वो हमें पता करना है। तो ये मैंने अभी सिंगल सिंगल ही तो काउंट किए हैं, अब मैं डबल डबल काउंट करके देखूंगा डबल डबल में कितने बने। जैसे कि यहां से लेके यहां तक एक त्रिभुज तो ये हो गया, हुआ कि नहीं, यहां से लेके यहां तक एक त्रिभुज ही हो गया, और यहां से लेके यहां तक एक त्रिभुज ही हो गया, तो कितने हो गए, दो हो गए भाई, दो त्रिभुज इसमें और हो गए, तो मैंने दो और ले लिया, ठीक है, दो ले लिया। अब दो के बाद में और कौन से त्रिभुज बन रहे हैं वो देखूंगा। यहां से लेके दो वाला एक ये बनेगा, है कि नहीं, ये वाला एक त्रिभुज, यहां से लेके यहां तक ये बना एक त्रिभुज, ठीक है, ये दिखाई दे रहा है सबको, एक त्रिभुज ये हो गया। तो मैं यहां पर क्या करूंगा, इसमें एक और जोड़ दूंगा, ये वाला बड़ा वाला दो मिला करके बना। अब और कौन सा मिल बन रहा है दो बना करके, देखिए यहां से ये देखिए ऐसे करके एक ये बन गया, एक त्रिभुज ये बना ऐसे करके और एक ये बन गया, तो दो और बन गए इसमें, तो मैं इसमें दो भी और ऐड करूंगा, ठीक है, दो इसमें मैंने भी और ऐड कर लिए। अब देखिए कौन सी बन रहे त्रिभुज अभी इसमें, और देखिए, और मैं ध्यान से देखूंगा तो एक त्रिभुज में ये वाला है, देखिए यहां से लेके ये वाला, एक ये हो गया, ठीक है, और एक ये हो गया, समझ में आई बात। तो दो इसमें और हो गए, तो मैं इसमें दो और ऐड कर दूंगा। अब कौन कौन से रह गए, एक रह गया दोस्तों यहां पर ये सबसे बड़ा वाला त्रिभुज, सबसे बड़ा वाला रह गया कि नहीं रह गया, सबसे बड़ा वाला रह गया, तो इसमें मैं भी एक और जोड़ दूंगा। क्लियर, एक और मैंने जोड़ दिया। अब ध्यान दीजिए इसमें कहीं और त्रिभुज रह रहा है क्या, देखिए इसमें अभी और कौन सा त्रिभुज रह रहा है, ध्यान से देखिए, नहीं दिख रहा, ध्यान से देखिए, एक बार फिर से कह रहा हूं, क्योंकि मैं इनको जोड़ूंगा छह और दो आठ, नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह ऑप्शन में है ही नहीं है, तो इसका मतलब अभी चौदह के बाद में सोलह त्रिभुज है, तो इसका मतलब दो त्रिभुज अभी इसमें और बन रहे हैं। अभी इसमें दो त्रिभुज और बन रहे हैं, वो दो त्रिभुज कौन से हैं वो ध्यान से देखिए, ठीक है, क्लियर है, उसे ध्यान से पहचानिए कि अभी इसमें दो त्रिभुज जो बन रहे हैं वो कौन से वाले बन रहे हैं। अब मैं बताता हूं कौन से वाले। यहां से देखिएगा, यहां से ये वाला, यहां बीच में रुक के ये वाला ऐसे, ठीक है, ये वाला, समझ में आई बात, ये वाले कॉर्नर से यहां पे, यहां पे और ये सीधा एक ये हो गया, और एक इधर साइड में भी बनेगा ये वाला, ठीक है, दो और ये हो गए। अब इसमें समझ में आई बात, दो ये हो गए, पहले चौदह थे, दो और जोड़ दिए मैंने सोलह, भाई पहला ऑप्शन सही हो गया, आंसर मिल गया। तो बारीकी से देखना है, ध्यान से देखना है। अगर मैं आपको ये चीज़ें आज अच्छे से बता दे रहा हूँ तो जब कभी भी आप प्रश्नों को सॉल्व करेंगे तो आप ध्यान लगा लेंगे कि कहाँ कहाँ से कैसे कैसे त्रिभुज काउंट किया जाता है। ठीक है दोस्तों, बात क्लियर है, उम्मीद करूंगा प्रश्न सभी को अच्छे से समझ में आ गए हैं, कोई परेशानी किसी को बिल्कुल भी नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।